Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने correlation के चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और आज इसका थोड़ा थ्योरी बेस पढ़ेंगे, क्योंकि प्रैक्टिकल पर जाने से पहले हमें थ्योरी का पता होना बहुत ज़रूरी है ताकि हमें पता चले कि आखिर हमें इसमें सॉल्व करने के वाले कंसेप्ट क्या है इसका, right. So guys correlation start करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए फॉर न्यू मोर वीडियोस, और आप बेल आइकन प्रेस कर, कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने डाउट मेरे से इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। अब स्टार्ट करते हैं हम अपना चैप्टर correlation. correlation बेसिकली होता क्या है? अभी तक आपने इंडिविजुअल, डिस्क्रीट, कंटिन्यूअस सीरीज देखी होगी, राइट। इंडिविजुअल सीरीज वो होती है जिसमें सिर्फ एक्स दिया होता है, डिस्क्रीट वो होती है जिसमें एक्स के साथ आपको उसकी फ्रीक्वेंसी भी गिवन होती है, और कंटिन्यूअस सीरीज कौन सी होती है जो 0 टू 2, 2 टू 4 और 4 टू 6 होती है, राइट। लेकिन अब जो correlation चैप्टर है गाइज, इसमें आपको डिस्क्रीट सीरीज और एक उसके साथ और सीरीज गिवन होगी, यानी कि इस चैप्टर में हमारे पास दो सीरीज गिवन होगी, कोई फ्रिक्वेंसी नहीं है। हमें यहाँ पे इन सीरीज के बीच का आपस में रिलेशन पता करना है, इसीलिए इसे correlation कहते हैं, यानी कि ये दोनों सीरीज आपस में कितनी रिलेटेड है, दैट इज कॉल्ड correlation, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ पे गिवन हो सकती है एज ऑफ वाइफ, ठीक है, और एज ऑफ हस्बैंड्स, ठीक है। तो आपस में क्या रिलेशन है वो हमारा इसमें correlation में हम पढ़ेंगे। तो the relationship between the two variable is called the bivariate relationship. और यूनिवेरिएट रिलेशनशिप जब हम किसी एक चीज इसको एक चीज को स्टडी करते हैं, बट हम यहाँ पे दो चीजों को स्टडी कर, कर रहे हैं, इसीलिए इसे बाइवेरिएट एनालिसिस भी कहा जाता है। अब गाइस देखो, आपकी सीरीज जो भी गिवन होगी एक्स वाई, राइट, वो आ, बढ़ते मतलब लाइक इंक्रीजिंग ऑर्डर में हो सकती है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में हो सकती है। लाइक ये वाले नंबर्स जो हैं ये बढ़ रहे हैं, ये भी बढ़ रहे हैं, तो ये एक पॉजिटिव correlation है, यानी कि दोनों के बीच बढ़ने का रिलेशन है, राइट। और अगर यही चीज ऐसे होता कि एक तो बढ़ रहा है और दूसरा 3 2 1 कम हो रहा है, तो ये नेगेटिव रिलेशन है, ठीक है। यानी कि दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में हो, दोनों एक ही डायरेक्शन में हो, कोई दिक्कत नहीं है, पॉजिटिव है। यानी कि अगर दोनों बढ़ रहे हैं, लाइक 2 4 6 इंक्रीजिंग है, 1 2 3 इंक्रीजिंग है, या फिर ऐसा होता कि भाई सिक्स फोर टू डिक्रीजिंग है और ये भी डिक्रीजिंग है, दोनों एक ही दिशा में बढ़ रहे हैं, पॉजिटिव correlation है। नेगेटिव कब होगा? जब एक बढ़ेगा और दूसरा कम होगा, या एक कम होगा दूसरा बढ़ेगा, वो नेगेटिव correlation होता है, यानी कि दोनों की दिशाएँ अलग है। लेकिन अगर दोनों की दिशाएँ बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में कुछ भी हो, वो पॉजिटिव correlation है। लेकिन अगर दोनों की दिशाएँ ए, आ, एक की बढ़ने की और दूसरे की कम होने की, वो नेगेटिव correlation होता है। ठीक है, तो काइंड्स ऑफ correlation में पॉजिटिव एंड नेगेटिव आपको पता चला। इसके बाद आता है आपका linear and non linear correlation. देखो लीनियर correlation वो होता है जब हमारे जो इंक्री एक सीरीज बढ़ती है और उसमें बढ़ने का जो क्रम है, लाइक जैसे two four six eight equal number से बढ़ रही है, ठीक है, दो दो के नंबर से बढ़ रही है, और यहाँ पे फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, इसमें भी फाइव फाइव का गैप है, that is the linear correlation. इसमें जब हम ग्राफ बनाते हैं तो वो स्ट्रेट लाइन बनता है, तो लीनियर में हमारा ग्राफ स्ट्रेट लाइन बनता है। और नॉन लीनियर या कर्वी लीनियर किसे कहते हैं? जिसमें हमारे ग्राफ की कोई दिशा नहीं होती, जिसमें आप ये कह सकते हो कि दोनों का जो इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर है उसमें कोई फिक्स नंबर नहीं है। लाइक यहाँ पर हो सकता है दो से सीधा बारह, फिर तेरह, फिर ट्वेंटी, तो there is no fixed number कि भाई कितने से बढ़ रहा है हर बार, अलग अलग नंबर से बढ़ रहा है हर बार, तो वो नॉन लीनियर जिसे कर्वी लीनियर भी कहते हैं। ठीक है, अब simple, multiple and partial correlation क्या होता है? देखो सिंपल होता है जब हम दो आ, अपने आ, दो वेरिएबल की स्टडी करते हैं नॉर्मल एक्स एंड वाई की, तो वो सिंपल correlation कहलाता है। मल्टीपल होता है जिसमें आप दो से ज़्यादा वेरिएबल फैक्टर की स्टडी करते हो। लाइक हमारे आप ये कह सकते हो कि जैसे एक लैंड है, वहाँ पे कितनी हमने गेहूं की खेती करी, उसमें इरिगेशन के हमारे क्या मतलब पानी के जो वो थे उसके क्या फैक्टर्स थे, हमारे जो हमने खाद डाली उसके क्या फैक्टर्स थे। तो यहाँ पे हम दो तीन फैक्टर्स की बात कर रहे हैं, तो दो तीन फैक्टर्स का ही हमारे पास डेटा होगा। तो that study is called the multiple correlation, जिसमें आप स्टडी जो करते हो वेरिएबल्स की वो ज़्यादा दो से ज़्यादा आपके पास सीरीज होंगी। ठीक है, इसके बाद होता है पार्शियल correlation, जिसमें आप स्टडी दो की करते हो बट थर्ड को कांस्टेंट मानते हो। लाइक इरिगेशन फैसिलिटी को आपने कांस्टेंट मान लिया, but you are studying right now कि भाई हमारे खेत में कितनी गेहूँ उगी और वहाँ पर कितनी हमने खाद डाली, तो वो आपने दो फैक्टर की स्टडी करी और एक को इरिगेशन को कांस्टेंट माना, तो दैट इज पार्शियल correlation. ठीक है, ये तो हुए काइंड्स ऑफ correlation, राइट। अब हम बात करेंगे गाइस, देखो इसमें पढ़ने के ना हमारे पास तीन मेथड आपको बुक में गिवन है। karl pearson का है correlation, उसके बाद स्पेयरमैन का है, उसके बाद एक स्कैटर डायग्राम है, ठीक है, जिसमें हमें नॉर्मली वैल्यूज पुट करके डायग्राम बनाना होता है। karl pearson एंड स्पेयरमैन ने दोनों ने अपने फॉर्मुलेज दे रखे हैं, तो उसके हिसाब से आपको पढ़ना होगा।
लेकिन हमारा जो आंसर होता है, ये चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है कि आपका जो भी आंसर होगा, क्योंकि पॉजिटिव correlation भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। नेगेटिव मतलब क्या, एक तो बढ़ रहा है पाँच दस पंद्रह बीस और दूसरा बीस पंद्रह दस पाँच कम हो रहा है, that is the negative correlation, ठीक है। तो अब अगर हमारा जो आंसर होगा तो वो ज़ीरो प्लस माइनस से एक के बीच में होगा। सिंपल भाषा में बोलूँ तो आपका आंसर ज़ीरो से एक के बीच में आएगा। अगर आपका आंसर इससे ज़्यादा आ रहा है, इट मीन्स आपने क्वेश्चन में कहीं ना कहीं गलती करी है। तो आपका आंसर ज़ीरो से लेके एक के बीच में आएगा। ज़ीरो पॉइंट नाइन आ सकता है, zero point seven five, zero point five seven, zero point four three, and it can be positive, it can be negative. Positive negative हो सकता है, लेकिन आंसर ज़ीरो टू वन के बीच में होगा, ठीक है। अब जैसे परफेक्ट correlation कहते हैं, अगर आपका आंसर वन आ जाए तो, और पॉजिटिव है तो पॉजिटिव correlation कहलाएगा, नेगेटिव है तो नेगेटिव। अगर आपका आंसर वन आए तो परफेक्ट correlation है, यानी कि दोनों के बीच में आ, एक बढ़ रहा है और दूसरा कम हो रहा है, परफेक्ट नेगेटिव correlation, ठीक है। और अगर दोनों ही इक्वल अमाउंट से बढ़ रहे होते, परफेक्ट पॉजिटिव correlation कहलाता। इसके बाद हाई डिग्री किसे कहते हैं, जब आपका आंसर पॉइंट नाइन ज़ीरो से, यानी कि पॉइंट नाइन से वन के बीच में आता है तो आपका हाई डिग्री है, it can be positive and it can be negative, ठीक है। और पॉइंट सेवेंटी फाइव से नाइन के बीच में आए तो आपका सफिशिएंटली हाई डिग्री है, not very high but sufficiently high. लेकिन अगर आपका आंसर पॉइंट पच्चीस से पॉइंट पिचहत्तर, पॉइंट टू फाइव से पॉइंट सेवेंटी फाइव आता है तो आप मॉडरेट कह सकते हो। और लो डिग्री correlation क्या होता है, जब आपका आंसर जो है वो लेस देन पॉइंट टू फाइव आए, और नो correlation का मतलब है आंसर ज़ीरो आएगा, ठीक है। तो आपका correlation के अमाउंट जो होते हैं, मतलब नंबर्स, इसके बीच में लाया करेंगे। तो ये याद रखना है, अगर कि आपका आंसर वन से ज़्यादा आ रहा है, इट मीन्स आपने कहीं ना कहीं कोई गलती करी है। तो गाइज ये थ्योरी पार्ट था हमारे correlation का। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके प्रैक्टिकल पार्ट को स्टार्ट करेंगे, जो कि बहुत आसान है अगर आप उसे अच्छे तरीके से समझ लोगे। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना, और अपने डाउट आप मेरे से एनी टाइम पूछ सकते हो। Thank you.